हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। ये मैंने एक ले लिया है फ्राई पैन, इसमें डाला है मैंने jeera और hing, और इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी moongfali और उनको कर लेंगे ड्राई रोस्ट। आप सोच रहे होंगे कि आज ये क्या बनाने जा रही हूँ मैं, तो आज बना रहे हैं हम एक महाराष्ट्रियन डिश और वो है vada pav. आप में से कुछ लोगों ने खाया होगा, कुछ लोगों ने नहीं भी खाया होगा, तो आप बनाइएगा, खाइएगा और अपना एक्सपीरियंस शेयर करिएगा। वैसे विंटर्स हैं तो कुछ चटपटा खाने का मन तो हम सबका करता ही है, winter वैकेशंस भी हैं। ये hara dhaniya है, mirch, lehsun, adrak, और अब इसमें डाल देंगे kala namak और इसकी हम एक तीखी सी चटनी तैयार कर लेंगे, क्योंकि थोड़ा तीखा ही बनता है उस तभी इसका टेस्ट आता है। और ये हमारी lal mirch, namak, इसे हम डाल देंगे जो हम बना रहे हैं ना वो उसकी पीनट्स की चटनी, उसमें थोड़ी सी डालेंगे कश्मीरी lal mirch, थोड़ा से लाल बना जाएगा चटनी पे। ये देखिए हमारी दोनों तरह की चटनी तैयार है। अब हमने लिया है पैन, उसमें हमने डाल दिया है jeera और उसमें हम ये ऐड कर देंगे कुछ masale. ये है adrak और lehsun, ये मैंने बारीक काट लिया है, इनको हम डाल देंगे इसमें और हल्का ही भुन जाएंगे। फिर उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपने आगे के masale. ये देखिए मैंने आलू को मैश कर लिया है, ये हमारा इससे बड़ा बनेगा आलू का। ये namak, mirch और हल्दी dhaniya डाल देंगे हम इसमें। दो चार Kari patta भी डाल दिए हैं मैंने, आपके पास नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हैं। ये देखिए इसमें हम ये अपने आलू ऐड कर देंगे, boiled आलू हैं हमारे ये, और इसकी बहुत ही टेस्टी recipe बनकर तैयार होती है। आप सब लोग भी बनाइएगा ज़रूर। अब इसमें हम garam masala और ये hara dhaniya डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके ठंडा होकर रख देंगे। ये देखिए ऐसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब ये थोड़ा हल्का ठंडा हो जाएगा तो इसके हम ऐसे बॉल्स तैयार कर लेंगे। जितना बड़ा साइज का आपको बड़ा बनाना हो आप अपने hisab se बना ले। चपटा वड़ा भी बना सकते हैं और गोल बनाना चाहें गोल भी बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। ये देखिए हमारे सारे बॉल्स तैयार हो चुके हैं पोटैटो के। अब ये मैंने लिया है besan, इसमें जाएगा namak, mirch, dhaniya, एक चुटकी हमारा soda है खाने वाला और ajwain है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी डालकर। इसका बिल्कुल ज़्यादा पतला भी घोल नहीं बनाएंगे, थोड़ा गाढ़ा ही रखेंगे वड़ा बनाने के लिए। और ये देखिए हमने ली है मिर्ची तीखी वाली, क्योंकि मिर्ची के बिना तो हमारा vada pav अधूरा है। तो ये देखिए अगर आपको पसंद है तो आप खाइएगा, वरना इसको साइड में रख दीजिएगा। ये देखिए हम इनको ऐसे कर लेंगे फ्राई। बीच में एक चीरा लगा दिया था ताकि छिटके नहीं। अब देखिए अगर आप आराम से इससे फोर्क से भी इसको बना सकते हैं अगर आप ट्रेंड नहीं हैं। और ऑयल गर्म हो चुका है हमारा, और ऐसे एक साइड से हम धीरे से इसको डाल देंगे। और अगर आप हैं एक्सपर्ट तो आप हाथ से जैसे उतारते हैं सिंपल तरीके से ऐसे भी उतार सकते हैं पकौड़ा।
क्योंकि हर किसी को आता नहीं है। हमारे कुछ नौसिखिए भी होंगे सब्सक्राइबर, तो वो ऐसे फोर्क की हेल्प से बना सकते हैं आराम से। और आप थोड़ा साइड होके करें ये काम, क्योंकि जब हम डालते हैं ऑयल में तो थोड़ा तेल निकल जाता है, छिटक जाता है, ध्यान से करें। देखिए ऐसे हम उलट पलट के इन सबको सेक लेंगे। हमारे वड़ा तैयार हो चुके हैं। और फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगती है, मैंने सोचा कि आप लोगों से शेयर की जाए और ये बनकर बड़ी अच्छी तैयार होती है। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें अपने फैमिली फ्रेंड्स को। अब चल रही हैं winter वैकेशंस, अब सब एंजॉय करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। ये देखिए अब हम इनको तैयार कर लेते हैं, सबको असेंबल कर लेते हैं। ये हमने लिए हैं पाव, आप चाहें तो आटा पाव भी ले सकते हैं। ये देखिए ऐसे बीच से इसको हम कट कर लेंगे और इसके बीच में हम एक साइड में लगाए अपनी moongfali chutney जो बनाई थी और दूसरी साइड में लगा देंगे hara dhaniya की चटनी। थोड़ा तीखी बनाई जाती है ये, तो उससे ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए ऐसे हमने दोनों तरफ लगा दिया है चटनी को। बीच में हम रख देंगे वड़ा और उसको थोड़ा दबा देंगे। अब आप चाहे इसके बीच में रख दें hari mirch, चाहे ऊपर से सजा दें, जैसा आप चाहें, क्योंकि बच्चे तो खाते हैं तो वो तो खाएंगे नहीं, बड़े ही लोग खा सकते हैं। वैसे तो अपने में इतना तीखा हो जाता है, जो ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं वही खा पाते हैं, हर कोई तो इसको खा भी नहीं पाता, इतना तीखा होता है ये। तो आप अपने hisab se mirch एडजस्ट कर लें। ये देखिए हम ऐसे ही सारे vada pav तैयार कर लेंगे। इसको आप चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ, किसी के साथ भी एंजॉय करें। मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में, इवनिंग स्नैक्स में, कोई गेस्ट आ जाएं, न्यू ईयर पार्टी करें, क्रिसमस सेलिब्रेट करें, कुछ भी करें, कोई भी ओकेजन हो, ये सब में आपका बड़ा साथ देगा और आप खूब तारीफ़ भी पाएंगे। तो देखिए अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें, कमेंट करके बताएं और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें। Thank you.